सो फ्रेंड शुरू करते हैं आज की स्टोरी एक आदमी जो कर्ज में पूरी तरह से डूप चुका था इंगलिश में बोलेंगे तो धियान रखना इसमें बेज बी साइलेंट इसलिए से डेट पढ़ा जागा तो आपर कहा जा रहा है कि एक आदमी जो कर्ज में पूरी तरह से डूप चुका था वो सड़क पर चुप चाप चल रहा था यहाँ पर बता जा रहा है कि उसकी बीवियों से लड़कर अपने बच्चों को लेकर अपने घर चली गई थी और जिन लोगों से उसने पैसा उधार ले रखा था वे इसे मारने की धंकी दे रहते है और बता जा रहा है कि his house was sold उसका घर बिक चुगा था and the people from whom he had borrowed money were threatening to kill him जिस लोगों से उनने पैसा उधार ले रखे थे उसे मारने की धंकी दे रहते so he was going to the railway station इसलिए वो railway station पर जा रहा था so he was going to the railway station इसलिए वो railway station पर जा रहा था to jump in front of the train train का आगे कूदने and end his life और अपनी जिंदाई को खतम करने तो यहापर बता जा रहा है कि so he was going to the railway station to jump in front of the train and end his life इसलिए वो railway station जा रहा था ताके train का आगे कूद के अपनी जान दे सके आगे बता जा रहा है कि he went to the railway station वो railway station गया he went to the railway station वो railway station गया and stood near the train track और rail की पटरी के पास जा कर खड़ा हो गया waiting for the train train का इंतजार कर रहा था suddenly, अचानक से he heard a voice calling his name उसने एक आवाज सुनी को इसका नाम पुकार रहा था suddenly, he heard a voice calling his name उसने एक आवाज सुनी जिसमें कोई इसे पुकार रहा था, उसका नाम पुकार रहा था he turned back, उसने पीछे मुड़ कर देखा and was surprised to see Rahul और Rahul को देखकर surprised रह गया his childhood friend, उसका बचपन का दोस्त whom he hadn't met in years जिससे वो सालों से नहीं मिला था whom he hadn't met in years तो हैंपर बता जा रहा है कि he turned back and was surprised to see Rahul उसने पीछे मुड़ के देखर Rahul को देखकर surprise रह गया his childhood friend, उसके बचपन का दोस्त whom he hadn't met in years जिससे वो सालों से नहीं मिला था Rahul ran towards him and hugged him Rahul उसकी पास भाग के आया और उसे गले लगा दिया Rahul ran towards him and hugged him as soon as Rahul hugged him जैसे Rahul ने उसे गले लगाया as soon as Rahul hugged him जैसे Rahul ने उसे गले लगाया he started crying, वो रोने लगा he started crying, वो रोने लगा Rahul asked him why he was upset Rahul ने उसे पूचा क्यों तुम दुखी क्यों हो upset क्यों हो Rahul asked him why he was upset Rahul ने पूचा तुम दुखी क्यों हो and he told Rahul everything और उसने Rahul को सब कुछ बता दिया including the fact that he came to the station to commit suicide ये भी बता दिया कि वो station आया था अपनी जान देने आत्माहत्या करने तो यहां पर बताया जा रहा है कि उसने Rahul को सब कुछ बता दिया यहां तक कि ये भी बता दिया कि वो यहां आत्माहत्या करना आया था he told Rahul everything including the fact that he came to the station to commit suicide Rahul convinced him that he was not alone Rahul ने उसे समझाया कि वो अक्यला नहीं है Rahul convinced him that he was not alone and took him along with him और उसे अपने साथ ले गया and took him along with him So friends, छोटी सी वीडियो थी ज़रूर बताना कैसी लेगी अच्छे लेगी तो लाइक ज़रू कर देना अगर आप इस तरी के और भी वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना and thank you so much for watching this video friends